हेलो स्टूडेंट्स, class 11th के यूपी board के मैथ का सिलेबस हम बात करने वाले हैं 2022-23 सेशन के लिए। आपको कितने पार्ट पढ़ना है ये बताएंगे, कौन-कौन से पार्ट आपको पढ़ने हैं। और आपको बता दूं इस बार आपका 100% सिलेबस होने वाला है, कोई 30% कट नहीं होगा। और इंग्लिश की रेगुलर क्लासेस 22 मई से स्टार्ट होने वाली हैं इस चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आपको इंग्लिश में बेहतर अपडेट मिलती रहे और हर लेसन का आपको नॉलेज हो जाए। तो मैथ के सिलेबस की हम बात करते हैं। सेट थ्योरी वाला चैप्टर रहने वाला है आपका समुच्चय। दूसरा चैप्टर आपका रहेगा रिलेशन एवं फंक्शन, संबंध एवं फलन, ये आपको पढ़ना है। तीसरा चैप्टर आपका त्रिकोणमितीय फलन। त्रिकोणमिति आपने टेंथ क्लास में पढ़ी थी, लेकिन वो बहुत ही कम त्रिकोणमिति, लेकिन यहाँ पर आप त्रिकोणमिति के प्रकार पढ़ने हैं, कितने तरह के इसमें कोण होते हैं, फलन पढ़ने हैं, त्रिकोणमितीय फलन। चौथा चैप्टर आपका रहेगा गणितीय आगमन का सिद्धांत, यह आपके लिए नया चैप्टर रहने वाला है। पांचवा चैप्टर इमेजिनरी रियल नंबर्स, तो ये सम्मिश्र संख्या है और द्विघातीय समीकरण होगा। द्विघातीय समीकरण आपने टेंथ क्लास में पढ़ी थी, उसका यहाँ पर वाइड रूप है। छठा रैखिक समीकरण ये आपके लिए नया रहने वाला है। सातवां क्रमचय और संचय, कॉम्बिनेशन ऑफ परम्यूटेशन, ये भी आपके लिए नया होगा। द्विपद प्रमेय, ये भी आपके लिए नया होगा। नवा अनुक्रम तथा श्रेणी, श्रेणी में समांतर श्रेणी और यहाँ पर आपको मिलेगी गुणोत्तर श्रेणी अनुक्रम, ये आपको पढ़ना है। दसवां चैप्टर सरल रेखाएं आपके लिए नया चैप्टर है। ग्यारहवां शंकु परिच्छेद, शंकु परिच्छेद में बहुत डेरिवेशन वगैरह हैं, ये भी आपको पढ़ना है। बारहवां चैप्टर आपको रहने वाला है त्रिविमीय ज्यामिति का परिचय, ये आपको पढ़ना है। तेरहवां चैप्टर सीमा और अवकलज, ये नया रहने वाला है। चौदह चैप्टर आपका रहेगा गणितीय विवेचन, ये भी आपके लिए नया चैप्टर रहने वाला है, थ्योरेटिकल है। पंद्रह चैप्टर सांख्यिकी आपने टेंथ क्लास में पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर थोड़ी अलग सांख्यिकी है, डीपली है। सोलह चैप्टर प्रायिकता आपने बेसिक्स पढ़ा था टेंथ क्लास में, अब यहाँ पर आपको फुल वाइड पढ़ना है। तो सोलह चैप्टर आपके मैथ में होने वाले हैं, सोलह चैप्टर आपके मैथ में होने वाले हैं। बाकी सब्जेक्ट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।